हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, घुटने के अगले हिस्से में होने वाला दर्द, we can call it anterior knee pain और medically we can call it chondromalacia patellae. तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में ये समझने का कोशिश करते हैं कि Chondromalacia Patallae एग्जैक्टली होता क्या है। तो दोस्तों, जब हम लोगों ने घुटने के स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी हासिल की थी तो हम लोगों ने देखा था कि घुटने के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है, we call it cartilage. Cartilage मतलब ये जो एक स्मूथ कवरिंग होता है उसे बोला जाता है कार्टिलेज। तो जांघ के हड्डी के ऊपर ऐसा कार्टिलेज होता है, पैर के हड्डी के ऊपर के हिस्से में ऐसा कार्टिलेज होता है, और हमारे घुटने के बीच में जो हमारी नी कैप होती है जिसे हम पटेला बोलते हैं, कॉमन लैंग्वेज में पाली की हड्डी, चपनी और multiple words we can address to, तो इस नी कैप के अंदर की तरफ ऐसा ही एक चिकना सरफेस होता है जिसे बोला जाता है कार्टिलेज। तो ये कार्टिलेज हमारे जॉइंट के स्मूथ मूवमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम समझे कि एक बॉल बेरिंग होता है तो उसके ऊपर एक चिकना सरफेस होता है जिससे कि उसमें एक प्रॉपर स्मूथनेस बना रहता है और वो प्रॉपरली काम कर सकता है। इसी तरह से कार्टिलेज हमारे जॉइंट के ऊपर चढ़ा हुआ एक स्मूथ सरफेस होता है और जब भी कार्टिलेज में किसी किस्म का प्रॉब्लम होती है तो हमारे घुटने के अंदर दर्द होना स्टार्ट इसमें हो जाता है। तो Chondromalacia Patallae हमारी नी कैप के अंदर की तरफ होने वाला जो कार्टिलेज होता है उसका एक प्रॉब्लम होता है। इस प्रॉब्लम में क्या होता है, कार्टिलेज धीरे धीरे स्मूथ पड़ने लग जाता है, उसमें धीरे धीरे फिशरिंग होने लग जाती है, मतलब जैसे खरोंचें होती हैं उस तरीके की चीज़ें उसमें पड़ने लग जाती हैं, थोड़ा उसमें इडीमा होने लग जाता है, मतलब धीरे धीरे उसमें सूजन आने लग जाता है। क्या किस तरीके से ये हमारे घुटने में दिखेगा? थोड़ा सूजन हो सकता है, थोड़ा सा इसमें दर्द हो सकता है। अब हम आगे बढ़ के ये समझने का कोशिश करते हैं कि Chondromalacia Patallae के क्या कारण होते हैं और किन-किन लोगों में ये सामान्यतः हो सकता है। तो पहला कारण ये है कि जब किसी किस्म का कोई मैकेनिकल प्रॉब्लम हो, मैकेनिकल प्रॉब्लम मतलब जो हमारा नी कैप होती है, जो पटेला होती है, वो जनरली ये जो एक स्लॉट होता है, ये जो एक खांचा होता है, इसके अंदर एक प्रॉपरली तरीके से फिट रहती है। यदि इस स्ट्रक्चर में कोई प्रॉब्लम है, मतलब पटेला सामान्य से ऊपर है, पटेला बिल्कुल बीच में नहीं रह सकता, बाहर की तरफ जा रहा है। जब हमारे कोई फ्लैट फुट है उस केस में भी पटेला बाहर की तरफ थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है। जीनो वेलगम है, मतलब आप लोगों ने देखा होगा कि कई लोगों के जो घुटने होते हैं वो थोड़ा सा बाहर की तरफ ऐसे मुड़े हुए होते हैं। तो जब ये बाहर की तरफ मुड़े होंगे तो क्या होगा, पटेला हमारा सामान्य से बाहर की तरफ अधिक होता है। कई लोगों के हिप में इस तरह का प्रॉब्लम होता है कि पटेला बाहर की तरफ ज़्यादा उसके ऊपर शिफ्टिंग बना हुआ रहता है या पटेला हमारा सेंटर में नहीं रहता। तो पहला कारण कि यदि कोई किस्म का मैकेनिकल डिस्टर्बेंस है जो कि हमारी नी कैप को प्रॉपरली बीच में नहीं रख पाता, तो वो केस में नी कैप के अंडर सरफेस पे उसकी जो अंदर की सतह होती है उसके ऊपर प्रेशर बढ़ने लग जाता है और क्या परिणाम होगा कि कार्टिलेज के अंदर एक किस्म का घिसावट होना उसमें शुरू हो जाता है। दूसरा कारण, यदि मसल में प्रॉपरली बैलेंस नहीं है तो दोस्तों पटेला को बीच में रखने के लिए पहला स्ट्रक्चर प्रॉपर होना चाहिए। दूसरी बात, जो पटेला के चारों तरफ जो मसल्स होती हैं जो कि उसको बीच में रखने में हेल्प करती हैं, उनका टोन बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। यदि घुटने के बाहर के जो स्ट्रक्चर्स हैं, लेटरल साइड के स्ट्रक्चर्स बहुत टाइट हैं, पटेला को बाहर की तरफ खींचेंगे। अंदर की साइड के स्ट्रक्चर्स मतलब मीडियल साइड के स्ट्रक्चर्स थोड़े से लूज हैं, वीक हैं, तो वो उसको होल्ड नहीं कर पाएंगे। क्या परिणाम होगा, पटेला पे बाहर की तरफ एक लोड बढ़ेगा। फ्रंट की मसल, क्वाड्रिसेप्स मसल यदि वीक है और हैमस्ट्रिंग टाइट है तो भी उसका परिणाम ये होगा कि पटेला के ऊपर लोड बढ़ेगा और रिजल्ट के रूप में Chondromalacia Patallae वो केसेस में डेवलप हो सकता है। तो कारण के लिए हम लोगों ने ये समझा, पहला चीज़ कोई मैकेनिकल प्रॉब्लम हो, मसल टोनिंग में किसी किस्म का कोई समस्या हो या घुटने का कोई पुराना इंजरी हो। जैसे कि जहाँ पे पोस्टीरियर क्रूशिएट लिगामेंट का टीयर होता है, पीसीएल के वीडियो में हम लोग इस बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। तो जब भी पीसीएल मतलब पीछे का लिगामेंट यदि टूटा हुआ होता है तो हमारा पैर का हड्डी थोड़ा पीछे की तरफ शिफ्ट हो जाता है। क्या परिणाम होगा, पटेला के ऊपर अगेन उसमें लोड बढ़ जाएगा। तो घुटने का कोई पुराना इंजरी, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी या कोई बोनी इंजरी, कोई मैकेनिकल एक्सेस में यदि कोई प्रॉब्लम हो या फिर मसल टोनिंग के अंदर किसी किस्म का इम्बैलेंस हो, इन सभी कारणों से Chondromalacia Patallae होने की संभावना किसी भी व्यक्ति में बढ़ सकती है। इसके अलावा जो हमारी रूटीन दिनचर्या की एक्टिविटीज़ होती हैं, यदि हम बहुत ज़्यादा लंबे समय तक घुटने को मोड़ के बैठते हैं, पूरे समय इसी अवस्था में बैठते हैं, यदि हम लोग सही तरी और यदि हम लोग गलत तरीके से ट्रेडमिल रनिंग करते हैं, हम लोग गलत तरीके से रोड रनिंग करते हैं, रनिंग में हमारा लैंडिंग प्रॉपर नहीं है, हील लैंडिंग ज़्यादा है मिड फुट के बजाय, तो भी नी बोन के ऊपर, पटेला के ऊपर लोड बढ़ने के चांसेस होते हैं और क्या परिणाम होगा, Chondromalacia Patallae इन केसेस में डेवलप हो सकता है। अब हम आगे बढ़ के ये समझने का कोशिश करते हैं कि किस तरीके से ये मैनिफेस्ट करता है, मतलब क्या-क्या लक्षण आपको देखने को मिल सकती हैं। तो पहला चीज़, जैसा कि वीडियो में शुरुआत में हम लोगों ने बात किया था, एंटीरियर knee pain, मतलब घुटने के आगे के हिस्से में एक डल किस्म का पेन ऐसे लोगों में बना रह सकता है। जनरली जो young middle aged active population होती है उसमें ये काफ़ी कॉमन होता है।
एक्टिविटीज़ के बाद में, जैसे कि स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ किया, नीलिंग एक्टिविटीज़ किया, घुटना मोड़ के बहुत लंबे समय तक बैठे हैं, कोई काफ़ी लो चेयर है, मतलब नीचे चेयर है और उससे हम जब चेयर से उठते हैं उस टाइम जो घुटने में दर्द होता है वो काफ़ी टिपिकल होता है Chondromalacia Patallae का। तो आपको इन लक्षणों पे विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। जब Chondromalacia Patallae थोड़ा सा एडवांस स्टेज में पहुंचता है तो रेस्ट पेन भी हो सकता है और घुटने में एक किस्म का क्रिपिटस डेवलप होने लगता है, मतलब एक जैसे कड़कड़ाहट जैसा फीलिंग हम लोगों में आना शुरू हो सकता है। तो लक्षण एंटीरियर knee pain होगा, वेक पेन होगा, एक्टिविटीज़ के बाद में होगा और एडवांस स्टेज के अंदर क्रिपिटस जैसा भी हम लोगों को इसमें महसूस हो सकता है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि जब भी आप अपने डॉक्टर के पास में जाते हैं तो क्या-क्या इन्वेस्टिगेशन किए जाते हैं और क्या इसका सामान्यतः रेमेडी किया जा सकता है। तो सबसे पहले आपकी हिस्ट्री ली जाएगी, आपके डॉक्टर आपको पूरा एग्जामिन करेंगे, क्योंकि मैंने आप लोगों को बोला कि जो पूरा एक्सेस होता है हिप से लेके फुट तक का, उसमें किसी भी किस्म का यदि कोई एबनॉर्मेलिटी है तो वो आपके नी कैप की स्थिरता को एक तरह से प्रभावित कर सकता है। तो आपके हिप को एग्जामिन किया जाएगा, नी के एंगल्स को देखा जाएगा, ज़रूरत पड़ती है तो एक फुल लेंथ एक्सरे भी करवाया जा सकता है, आपके फुट को देखा जाएगा, आपकी हिस्ट्री में ये भी जाना जाएगा कि आप किसी किस्म का कोई स्पोर्टिंग एक्टिविटी करते हैं तो उसकी कोई मैकेनिज्म में आपको कोई समस्या तो नहीं है। कोई फुटवियर संबंधित समस्या होती है वो केसेस में भी Chondromalacia Patallae सामान्य से अधिक केसेस में पाया जा सकता है। तो हिस्ट्री ली जाएगी, क्लिनिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा, कुछ क्लिनिकल टेस्ट किए जाते हैं जैसे कि पटेलर कंप्रेशन टेस्ट, मतलब आपकी जो नी कैप होती है उसको एक बार थोड़ा सा कंप्रेस करके देखा जाता है, यदि उससे पेन बढ़ता है इसका मतलब नी कैप के अंदर का जो कार्टिलेज है वो थोड़ा सा सॉफ्ट है। आपके नी के ऊपर प्रेशर लगा के और घुटने को मोड़ने के लिए बोला जाएगा। यदि उसमें क्रेपिटस फील होता है, मतलब ऐसा फील होता है कि जैसे कोई क्रैकलिंग साउंड आ रही है और आपके चिकित्सक को ये लगता है कि क्रेपिटस पॉजिटिव है, तो ये भी अगेन इंडिकेटिव होता है कि Chondromalacia Patallae थोड़ा सा एडवांस स्टेज की तरफ ये बढ़ रहा है। इन्वेस्टिगेशन के लिए एक्सरे बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं होता है, क्योंकि एक्सरे में अधिकतर जब एडवांस स्टेज में पहुंच जाता है, आर्थराइटिस होने लगता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस होने लगता है, तभी एक्सरे में वो चीज़ें पकड़ में आती हैं। एमआरआई इसके लिए एक डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है, तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन और एमआरआई की मदद से इस डायग्नोसिस को कंफर्म किया जा सकता है। अब तक जब हम ये लोग कंफर्म कर चुके हैं कि आपका डायग्नोसिस है Chondromalacia Patallae, तो रेमेडी के लिए यदि कोई स्ट्रक्चरल समस्या है तो उस पर फोकस किया जाना चाहिए। यदि फुट में कोई प्रॉब्लम है तो आर्चेस को करेक्ट करना है, फुट के मसल को स्ट्रेंथन करना है, उस विषय पे थोड़ा सा ध्यान दिया जाएगा। यदि लेटरल स्ट्रक्चर्स मतलब बाहर के स्ट्रक्चर्स टाइट हैं, जैसे कि इलियोटिबियल बैंड सिंड्रोम होता है, तो ये स्ट्रक्चर्स को रिलीज़ करने के लिए, ढीला करने के लिए स्ट्रेचिंग की जाएगी। यदि मीडियल साइड की मतलब अंदर की मसल्स में वीकनेस है, जैसे कि वास्टस मीडियस ऑब्लिकस, तो उसको स्ट्रेंथन करने के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। एक और कारण होता है Chondromalacia Patallae का कि आपकी यदि क्वाड्रिसेप्स मसल मतलब यदि फ्रंट मसल कमज़ोर है तो आपके चिकित्सक, आपके स्पोर्ट्स फिजिशियन, स्पोर्ट्स मेडिसिन के डॉक्टर इसको एडवाइस करेंगे कि आपको क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेंथनिंग करना चाहिए और स्पेसिफिकली ये जो मीडियल मसल्स होती हैं वास्टस मीडियस ऑब्लिकस, इस पे उनको स्पेसिफिकली फोकस करना चाहिए। दोस्तों, जिन केसेस में जो बैक मसल्स होती हैं जैसे कि हैमस्ट्रिंग मसल और काफ की मसल, यदि वो काफ़ी टाइट हैं तो वो केसेस में भी Chondromalacia Patallae होने की संभावना अधिक होती है। तो बेसिकली फ्रंट मसल का स्ट्रेंथनिंग और बैक मसल का स्ट्रेचिंग, बहुत ध्यान देने वाली बात है। बैक मसल का स्ट्रेचिंग और फ्रंट मसल का स्ट्रेंथनिंग हम लोगों को एक प्रॉपर प्रोपोर्शन में करना चाहिए। इनमें भी बैलेंसिंग होना अत्यधिक आवश्यक है। आपको इनिशियल एक्टिविटीज़ के बाद में कोल्ड कंप्रेशन करने के लिए एडवाइस किया जा सकता है। कई केसेस में स्पोर्ट्स टेपिंग भी उपयोगी साबित होती है। फुटवियर में थोड़ा बहुत चेंजेस, यदि कोई मैकेनिज्म में प्रॉब्लम है तो उसे करेक्ट किया जाएगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि रोड रनिंग और ट्रेडमिल के अंदर कुछ चीज़ें होती हैं जिनको विशेष रूप से ध्यान देना होता है। हम लोगों ने इसके बारे में एक दूसरा वीडियो बनाया है, तो आप लोग उसको देख के और इस बारे में डिटेल जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरीके से कंजर्वेटिव तरीके से और Chondromalacia Patallae को एड्रेस करने का कोशिश किया जाता है। दोस्तों, साथ में जब हम लोगों ने ऑस्टियोआर्थराइटिस पे बात किया था तो हम लोगों ने ये समझा था कि कौन-कौन से ऐसे फूड होते हैं जो कि हमारी कार्टिलेज को एक तरह से सप्लीमेंट कर सकते हैं, उसको स्ट्रांग बनाने में मदद कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो में इस बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि जो भी कार्टिलेज से रिलेटेड सप्लीमेंट्स होते हैं, फूड होते हैं, उनको लेने से भी हमारा नी का जो कार्टिलेज होता है वो थोड़ा सा स्ट्रांग बन सकता है। जहाँ तक मेडिकेशन का सवाल है, कुछ मेडिकेशन जैसे कि कोलेजन पेप्टाइड टाइप वन, उसके साथ में कुछ ग्लूकोसामिन दिया जा सकता है, कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट दिया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हमारे घुटने के कार्टिलेज को स्ट्रॉन्ग करने में मदद देती हैं। अब ये जो कोलेजन पेप्टाइड होते हैं, डिफरेंट जो कॉम्बिनेशंस होते हैं उसमें उसकी मात्रा अलग-अलग होती है। कौन से टाइप का कोलेजन पेप्टाइड आपको लेना चाहिए, ये सारी बातें आपको अपने डॉक्टर की सलाह के बाद में ही इनको शुरू जनरली करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों क्या होता है, आजकल ये सारी चीज़ें ओवर द काउंटर मिलती हैं, तो कई बार आप अपनी सामान्य नॉलेज के आधार पे या अपने सिर्फ जो मेडिकल शॉप के जो आपके शॉपकीपर होते हैं उसके एडवाइस पे ही ये सब लेना शुरू कर देते हैं। तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में ज़रूर एडवाइस लेना चाहिए।
जो सेकंड स्टेप होता है मेडिकेशन का, उसे बोला जाता है विस्को सप्लीमेंटेशन, मतलब चिकनाई का इंजेक्शन होता है। तो ये एक किस्म का हाई डेंसिटी विस्कस होता है, मतलब जो जोड़ जोड़ की चिकनाई होती है ये उसको बनाने में मदद करता है। ये कुछ प्री फॉर्म्ड इंजेक्शन आते हैं, मतलब बने बने इंजेक्शन आते हैं, आपको उनको मार्केट से लाना होता है और आपके डॉक्टर आपके नी में इसको इंजेक्ट कर सकते हैं। ये दूसरा तरीका होता है आपके नी के कार्टिलेज को थोड़ा सा स्ट्रेंथ देने का। और तीसरा तरीका स्टेम सेल थेरेपी या पीआरपी, मतलब आपका ब्लड निकाला जाता है, उसमें से कुछ ऐसी सेल्स निकाली जाती हैं जो कि कार्टिलेज को रीजनरेट करने में मदद करती हैं। तो एक उसका एक स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन होता है जिसे बोला जाता है ल्यूकोसाइट पुअर प्लाज्मा। तो जिसमें कि जो रीजनरेशन, मतलब दो किस्म के पीआरपी होते हैं, तो आपके केस में आपको ल्यूकोसाइट पुअर पीआरपी यूज़ करना है। और इस तरीके से, मतलब इन तीन तरीकों से हम लोग अपने कार्टिलेज को रीग्रो करने का मदद कर सकते हैं। थोड़ा एक्टिविटी में आपको चेंज करना चाहिए। यदि आप ओवरवेट हैं तो थोड़ा सा डाइट मॉडिफिकेशन करके आप वेट कम करने का कोशिश करेंगे। अपनी एक्सरसाइज में आपको डेफिनेटली जो लो इम्पैक्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको इंट्रोड्यूस करना चाहिए, जैसे कि स्विमिंग एक काफ़ी अच्छी एक्टिविटी हो सकती है आपके लिए, जो फिटनेस एक्टिविटी होती है। साइकिलिंग एक अच्छी एक्टिविटी हो सकती है, परंतु ध्यान रहे साइकिल का जो सीट हाइट है वो नीचे नहीं होना चाहिए, उसका एक प्रॉपर हाइट उसमें होना चाहिए, क्योंकि बहुत नीचे होगा तो अगेन आपकी जो नी कैप है उस पर काफ़ी ज़्यादा लोड बढ़ेगा और Chondromalacia Patallae बढ़ने की संभावना होती है। बहुत ज़्यादा twisting, jumping activity, hard surface पे जंप करना, बहुत एरोबिक्स इनिशियल स्टेज में आपको नहीं करना चाहिए। धीरे धीरे जैसे आपका फिटनेस बढ़ता जाता है तो हम ये सारी चीज़ें आपको शुरू कर सकते हैं। बहुत ही एक्सट्रीम केसेस में जहाँ पे Chondromalacia Patallae बढ़ जाता है और फिशरिंग होने लग जाती है, तो वो केसेस में आर्थ्रोस्कोपिक डिब्राइडमेंट का भी ज़रूरत पड़ सकता है, या जो दूसरे किस्म की स्टेम सेल थेरेपीज़ होती हैं जैसे बीमैक और अन्य किस्म की जो स्टेम सेल थेरेपीज़ हो सकती हैं, उनकी भी आपको मदद लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। परंतु दोस्तों ये एक बहुत ही एडवांस स्टेज में ज़रूरत पड़ती है। तो टेक होम मैसेज इस वीडियो का ये है फिजिशियंस के लिए, फिजियोथेरेपिस्ट के लिए, डॉक्टर्स के लिए कि जब भी वो कॉन्ड्रोमलेशिया को ट्रीट करें तो सबसे पहले उसका जो पॉजिटिव फैक्टर है उस पर उनको विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। मतलब पूरा एक्सेस के बारे में उन लोगों को सोचना चाहिए। फुट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, मसल बैलेंसिंग में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, हिप में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यदि हिप की मसल्स भी अबडक्टर्स, मतलब जो उसको बाहर की तरफ लेके जाते हैं, यदि वो भी वीक हैं तो Chondromalacia Patallae होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो प्रॉपर असेसमेंट होना चाहिए। आप लोगों को भी जिनमें Chondromalacia Patallae के सिम्टम शुरुआती अवस्था में होते हैं, जैसे कि आप कुर्सी से उठ रहे हैं तो आपको दर्द होना शुरू हो गया, एक्टिविटी के इमीडिएटली बाद आपको एक डल एक रहता है, लंबे समय तक रहता है, तो आपको इनिशियल स्टेज में ही उसको कंट्रोल करने का कोशिश करना चाहिए।
अन्यथा ये आगे बढ़ के एक किस्म के घुटने के ऑस्टियोआर्थराइटिस के रूप में डेवलप हो सकता है और यंग एज के अंदर भी घुटने के ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी समस्या का आप लोगों को सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी साबित होगा। फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं या फिर आप हमारे व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर 9587077444 पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने का दोबारा धन्यवाद। मैं doctor Vikram Sharma signing out. Thank you.